Hello friends, welcome to ixamBee. ixamBee पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है रवि। बेसिकली यहाँ पर hpcl ने अलग-अलग पोस्ट पर बहुत सारी रिक्रूटमेंट्स निकाली है जिनको हम यहाँ पर देखने वाले हैं। HPCL means Hindustan Petroleum Corporation Limited, CPSE है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। अलग-अलग जो वैकेंसीज है वो आप यहाँ पर लाइन से देख सकते हो, ठीक है। बहुत सारी इंजीनियरिंग जिन्होंने कंप्लीट की है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, केमिकल, उनसे रिलेटेड ये पोस्ट लाइन से देख सकते हो, 57, 16, 36, 18, 43, ठीक है। इसके अलावा जो बिजनेस मतलब जिन्होंने एचआर वगैरह या फिर, अ, सोशल साइंस वगैरह में कुछ कर रखा है, ठीक है, उनके लिए भी यहाँ पर वैकेंसी है, ठीक। ये जो PDF है ये बेसिकली पूरी आपको डाल दी जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहां पर जाकर देख सकते हो। उसके अलावा हम जो यहाँ पर बात करने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं Chartered Accountant के बारे में, ठीक है। चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की जो पोस्ट निकली है यहाँ पर वो है 16, ठीक है। मैक्सिमम जो एज है वो यहाँ पर 27 है, थोड़ा सा कम है बट ठीक है। पोस्ट 16 है। अगर सैलरी की बात करें तो 50,000 से लेकर 1,60,000 तक है, लेकिन, अ, जो सैलरी है वो 1 लाख समथिंग आपको मिलने शुरू हो जाएगी, ठीक है, इनिशियल स्टेज पे ही, ठीक है। सो उसके अलावा हम जो बात करेंगे इसके जो एलिजिबिलिटी है, एलिजिबिलिटी को अगर हम देखते हैं तो एलिजिबिलिटी क्या मांगी गई है, सीए है तो बेसिकली Chartered Accountant के लिए Chartered Accountant हमारा क्लियर होना चाहिए। उसके अलावा उसके साथ ही साथ एक जो चीज बोली है वो क्या बोली है, जो आर्टिकलशिप एंड मेंबरशिप ऑफ इकाई है वो कंप्लीट होनी चाहिए। लेकिन यहां पर एक अच्छी बात यह कि कोई भी वर्क एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, ठीक है। बाकी अलग-अलग पोस्ट पे उन्होंने वर्क एक्सपीरियंस भी मांगा हुआ है, ठीक है, लेकिन जो सीए की पोस्ट है उसके लिए कोई भी उन्होंने वर्क, वर्क एक्सपीरियंस नहीं मांगा है। उसी तरह लॉ ऑफिसर जिन्होंने एलएलबी वगैरह जो चीजें कर रखी हैं तो उनके लिए भी पोस्ट है, 5 बेसिकली पोस्ट उनकी भी रिक्रूटमेंट, 5 सीटें उनकी भी हैं। लॉ ऑफिसर्स एचआर के लिए भी 2 सीट्स यहाँ पर हैं, ठीक है। चलिए अब हम लोग जो देखेंगे वो ये देखेंगे कि जो एलिजिबिलिटी है वो क्या मांगी, मतलब कितने परसेंटेज मार्क्स वगैरह होने चाहिए, ठीक है। सो यहां पर आप देख सकते हो, ये कहां गया, ये बाकी जो सभी पोस्ट हैं वहां पर तो 60% मांगा है, पर जो सीए है उसकी पोस्ट के लिए उन्होंने 50% मांगा है मिनिमम, लेकिन अदर कैटेगरी को कोई रिलैक्सेशन नहीं दिया है। ग्रुप 1 और ग्रुप सेकंड, मतलब ग्रुप फर्स्ट और ग्रुप सेकंड दोनों में आपके मिनिमम 50% होने चाहिए, ठीक है। लेकिन बाकी जो लॉ ऑफिसर या अदर पोस्ट है, जो सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग या फिर अदर जो भी है, वहां पर 60% मांगा है मिनिमम, जनरल कैटेगरी के लिए, ईडब्ल्यूएस या फिर ओबीसी के लिए। बट जो एससी एसटी या फिर फिजिकली चैलेंज्ड है उनको 5% की रिलैक्सेशन मिलेगी। अलग-अलग जगह पे आप देख सकते हो। यहां पर जो लॉ ऑफिसर है वहां पर 5% की है, लेकिन जो अदर पोस्ट है जैसे इंजीनियरिंग वगैरह में वहां पर 10% की वहां पर आपको क्या दी गई है, रिलैक्सेशन दी गई है, ठीक है। सो, फिलहाल अब चलते हैं हम लोग कि हमारा जो पेपर होगा, जो रिक्रूटमेंट होगी, उसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, हम उसको देख लेते हैं। वो काफी नीचे दे रखा है वैसे। ये जो बेसिकली मैं स्किप कर रहा हूं, ये सारी चीजें उन्होंने दी है कि, अ, जो उनका एक्सपीरियंस है वो क्या-क्या मांगा गया है, ठीक है। ये सारी चीजें उन्होंने दी है यहाँ पर, ठीक है। निकल गया क्या?
एक सेकेंड, हाँ निकल गया भाई, चलो ठीक, कहाँ गया, हाँ प्लेसमेंट आ गया। हम्म, ये देखिए, अब यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा एग्जाम होगा उसमें क्या-क्या बोला है उन्होंने। उन्होंने बोला हुआ है कि आपसे जो पेपर है उसमें क्या-क्या होगा, सीबीटी होगी एक तो, मतलब टेस्ट तो नॉर्मल सा लिया ही जाएगा, सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसके अलावा ग्रुप टास्क होगा, पर्सनल इंटरव्यू होगा, मूट कोर्ट होगा। जो मूट कोर्ट है बेसिकली जो लॉ ऑफिसर्स हैं और लॉ ऑफिसर एचआर की जो रिक्रूटमेंट है उसके लिए मूट कोर्ट है, बाकी सब में सीबीटी होगा और पर्सनल इंटरव्यू होगा। अब जो सीबीटी होगा हम उसकी बात करें अगर कि सीबीटी में उन्होंने क्या-क्या बोला है, तो सीबीटी में, अ, यहाँ पर लिख लेते हैं, ज्यादा स्पेसिफाई उन्होंने किया नहीं कि क्वेश्चन वगैरह कितने आएंगे, लेकिन जो जनरल एप्टीट्यूड वाला सेक्शन है, ठीक है, जनरल एप्टीट्यूड की अगर हम बात करते हैं तो वहां पर आपको 85 क्वेश्चन देखने पड़ सकते हैं, जो कि हर क्वेश्चन एक मार्क का होगा, यानी कि 85 मार्क्स यहां पर बनते, बनते हैं। उसी तरह टेक्निकल की जो पोस्ट है, यानी कि अगर आपने सिविल इंजीनियरिंग से भरा हुआ है फॉर्म, तो उससे रिलेटेड आपकी स्ट्रीम से रिलेटेड 85 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ये भी एक मार्क को ही कैरी करेंगे। यानी कि अगर टोटल स्कोर की बात करें, टोटल जो पेपर होगा वो 170 मार्क्स का होगा, लेकिन यहां पर कितने मिनट आपको अलॉट किए जाएंगे, मतलब कितने मिनट में आपका पेपर होगा, तो टू पॉइंट, अ, टू पॉइंट फाइव मतलब ढाई घंटे आपके पास रहेंगे, 150 मिनट आपको दिए जाएंगे 170 क्वेश्चन करने के लिए। तो 150 मिनट में 170 क्वेश्चन करने हैं। अच्छी बात यह है कि इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो फिलहाल जो वीडियो में हम लोग को जानना था, जितनी भी पोस्ट है सब में यही फंक्शन है। फिर 85 क्वेश्चन आपको जनरल, अ, एप्टीट्यूड से होंगे, जिसमें जीए, रीजनिंग ये सारे क्वेश्चन होंगे। उसके अलावा टेक्निकल जो जिस भी स्ट्रीम से आप फॉर्म भर रहे हो उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टोटल क्वेश्चन 170 होंगे, हर क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा, टोटल मिनट आपको 150 मिलेंगे और नेगेटिव मार्किंग कोई भी नहीं होगी, ठीक है। सो फिलहाल जो वीडियो थी उसमें जो बताना था वो आपको बता दिया गया। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में पिन कर सकते हैं, मतलब कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डाल सकते हैं, आपका आंसर वहां पर कर दिया जाएगा। So thank you, thank you.